हाय एवरीवन, तो आज हम यार इस वीडियो के अंदर जो डिस्कस करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे, जिसका नाम है रिक्वायरमेंट एनालिसिस मॉडल। ठीक है, अब ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड हमने अभी तक क्या क्या पढ़ लिया वो हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, क्योंकि स्टार्ट करने से पहले आपको बेसिक आइडिया पता होना चाहिए कि स्टार्टिंग के फेसेस क्या आपको लिखने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो फेस था वो नॉर्मली HDLC model जो भी फॉलो कर रहा था नॉर्मल फेसेस को, तो उसके अंदर सबसे पहला जो फेस था वो रिक्वायरमेंट को गैदर करना था। ठीक है, रिक्वायरमेंट गैदरिंग था। ठीक है, अब दूसरा जो फेस आया वो है रिक्वायरमेंट का क्या, एनालिसिस फेस। ठीक है, अब रिक्वायरमेंट एनालिसिस फेस तो हमने पढ़ लिया, रिक्वायरमेंट गैदरिंग दोनों चीज़ें कवर कर ली, बट अब जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ये है कि भाई किस तरीके से कौन कौन से मॉडल्स के थ्रू रिक्वायरमेंट को एनालिसिस किया जा सकता है। तो आज का जो मेन टारगेट है वो भैया रिक्वायरमेंट एनालिसिस मॉडल्स। क्लियर है बात? तो ये आपको पता होना चाहिए कि स्टेप्स क्या हैं। तो पहले स्टेप क्या था, रिक्वायरमेंट को गैदर किया गया, मतलब रिक्वायरमेंट ली गई, देन उनमें एनालिसिस किया गया, कौन सी मॉडल्स के थ्रू किया जाएगा वो आप समझेंगे। आज का जो मेन टारगेट है वो भैया सिनेरियो बेस्ड मॉडल के अंदर सबसे पहला मॉडल यही होता है सिनेरियो बेस्ड मॉडल, एंड इसके अंदर जो हम पढ़ेंगे वो यूज़ केस पढ़ेंगे। ठीक है, यूज़ केस डायग्राम पढ़ेंगे। क्लियर है? कंफ्यूज नहीं करूँगा, सीधे लेके चलूँगा। बट जनरली होते ही कितने तरीके के रिक्वायरमेंट एनालिसिस मॉडल्स होते हैं, चार तरीके के। ठीक है, कभी स्टैंडर्डली फॉलो करोगे, कोई अच्छी बुक लगाओगे तो वहाँ पे लिखा होगा, या फिर आपको इंटरनेट वगैरह पे बहुत कंफ्यूज करके दिया गया। ठीक है, तो ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट नहीं करूँगा मैं, एकदम सिंपल वे में समझाऊंगा हर एक चीज़ True Engineer के अंदर। क्लियर है? तो सबसे पहला जो सिनेरियो है वो यही है, पहला मॉडल जो होगा इसका रिक्वायरमेंट एनालिसिस का वो है सिनेरियो बेस्ड मॉडल। दूसरा मॉडल है क्लास मॉडल्स, तीसरा है बिहेवियरल मॉडल, एट दिन जो चौथा है वो है फ्लो मॉडल्स। ठीक है, अब हो सकता है आपको कहीं जगह पे फ्लो मॉडल्स पहले पढ़ा दें, DFD वगैरह, ठीक है, बिहेवियरल मॉडल फिर पढ़ा दें, फिर कहीं सिनेरियो बेस्ड पढ़ा दें, सीक्वेंस कुछ भी हो सकता है, बट ये चार रिक्वायरमेंट एनालिसिस मॉडल्स होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, है ना। तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे सिनेरियो बेस्ड मॉडल। क्लियर है? तो आज का जो मेन टारगेट है वो सिनेरियो बेस्ड मॉडल ही है। समझ गए? चार मॉडल्स हैं, आपको बहुत सिंपल एंड ईजी वे में पढ़ाऊंगा। ओके, तो सबसे पहले चलते हैं सिनेरियो बेस्ड मॉडल को समझते हैं। तो सिनेरियो बेस्ड मॉडल क्या कहता है, ये सिनेरियो बेस्ड मॉडल रहा। ठीक है, अब इसका कलर ले लेते हैं ब्लैक, जिससे कि ईजिली हाईलाइट हो जाए। ठीक है, तो सिनेरियो बेस्ड मॉडल क्या कहता है, सिनेरियो बेस्ड मॉडल अगर इसको पढ़ोगे आप ध्यान से तो पूरा सिनेरियो डिस्क्राइब करवाएगा with the help of use case. ठीक है, तो उसी को कहते हैं सिनेरियो बेस्ड मॉडल। या अब इसको समझोगे डेफिनेशन वाइज तो वो भी क्लियर हो जाएगा। Scenario based modelling is a technique used in requirement analysis, वो तो ठीक है अपन यही कर रहे हैं, to describe the system requirement through कैसे वेरियस सिनेरियोज। ठीक है, कैसे डिस्क्राइब करेगा पूरे सिस्टम का सिनेरियोज के थ्रू, ठीक है, वेरियस सिनेरियोज के थ्रू, और यूज़ केसेस कहते हैं उसको, ठीक है। It involves creating detail narrative और स्टोरी। तो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी, डिटेल नरेटिव होगी और स्टोरीज होंगी, जिससे आप यूज़र जो है सिस्टम को किस तरीके से इंटरेक्ट कर रहा है एंड अपना जो टास्क है उस तरीके से उसको परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, किस तरीके से टास्क को परफॉर्म कर रहा है, ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ पे जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो यही आती है, ओके, कि एक्टर या फिर यूज़र किस तरीके से सिस्टम को इंटरेक्ट कर रहा है। This line is very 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 important, how user interact with the system to achieve the specific goals और टास्क। ये वाली लाइन को अंडरलाइन कर लेना जो ये बता रहा हूँ मैं, ठीक है। This scenario help in understanding the function requirement of the system in the real world context and provide the valuable insights into the user needs and the expectation. Clear है बात। हमने फंक्शन रिक्वायरमेंट पढ़ लिया, हमने नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट पढ़ लिया, हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली, रिक्वायरमेंट गैदरिंग से लेकर रिक्वायरमेंट एनालिसिस वाला जो पहला पार्ट था वो कवर कर लिया है। अब जो Scenario Based Modelling कहती है वो ये कहती है कि किस तरीके से यूज़र, या फिर अगर यूज़ केस डायग्राम में बात करेंगे तो एक्टर की बात करेंगे, ठीक है, अभी एक्टर पढ़ेंगे, यूज़र को मतलब वो एक्टर ही कहलाएगा। तो किस तरीके से यूज़र या फिर एक्टर इंटरेक्ट करता है सिस्टम से और उसको कल को क्या उसके जो भी टास्क परफॉर्म करने हैं या गोल्स जो है उसके वो क्या स्पेसिफाई होते हैं, मतलब कंप्लीट होते हैं कि नहीं और अचीव होते हैं कि नहीं, ठीक है, ये कहलाता है Scenario Based Modelling, ठीक। अब Scenario Based Modelling के अंदर तीन तरीके के क्या है डायग्राम्स हैं, ठीक है। पहला डायग्राम है which is called use case diagram, दूसरा डायग्राम है एक्टिविटी डायग्राम एंड तीसरा है यूज़र स्टोरीज। तो अगर आपको Scenario Based Modelling पूछ रहा है या Scenario Based Modelling पूछा जा रहा है या तो फिर डायरेक्टली यूज़ केस डायग्राम पूछा जा रहा है, तब भी आपको Scenario Based Modelling से ही स्टार्ट करना है कि Scenario Based Modelling एक इस तरीके की टेक्निक है जिसकी हेल्प से क्या कर रहे हैं अपन पूरे सिस्टम का क्या कर रहे हैं डिस्क्राइब कर रहे हैं और सिस्टम की पूरी रिक्वायरमेंट ली जा रही है एंड उसको अपन ईजिली यूज़ केस डायग्राम से एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। और बता क्या रहा है Scenario Based Modelling कि यूज़र किस तरीके से सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करेगा एंड उसको जो भी टास्क परफॉर्म करने वो कैसे करेगा। तो आज हम जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है which is called use case diagram, इसके बारे में कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। अब यूज़ केस डायग्राम को समझने से पहले नाम से Scenario Based Modelling और scenario based modelling, use case diagram नाम से क्लियर हो रहा होगा कि यार कुछ देखो, वैसे Scenario Based Modelling तीन तरीके की है, ये हम समझ गए। उसी का एक पार्ट है यूज़ केस डायग्राम, तीन टाइप के डायग्राम्स है, उसमें एक पार्ट है यूज़ केस डायग्राम। अब यूज़ केस डायग्राम क्या कहता है, अगर पहले इधर डेफिनेशन देखेंगे फिर डायग्राम बनाएंगे एंड सीखेंगे। एक डायग्राम नहीं दो डायग्राम है इस वीडियो के अंदर, दोनों सिखाएंगे, ठीक है। तो a use case diagram is a graphical representation, मतलब क्या है, एक तरीके का डायग्राम है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, किसके बीच में, यूज़र जिसे एक्टर कहते हैं यहाँ पे, और सिस्टम के बीच में, ठीक है। क्योंकि Scenario Based Modelling तो यही कहता है यूज़र और सिस्टम के बीच में किस तरीके से इंटरेक्ट हो रहा है।
और उनका पूरा रिप्रेजेंटेशन ही Scenario Based Modelling के अंदर है, ठीक है। तो वही है यूज़ केस डायग्राम में भी। अब यहाँ पे जो डायरेक्टली लिखा गया है एक्टर्स, तो यहाँ पे बताया गया है एक्टर क्या क्या हो सकता है, यूज़र हो सकता है, एक्सटर्नल सिस्टम हो सकता है, तो ये सब एक्टर्स के अंदर आ सकते हैं। And the system under consideration, जो भी हम सिस्टम को ले रहे हैं उन दोनों के बीच का जो डायग्राम है वो use case diagram graphical representation करता है। It illustrates the various way in which the user interact with the system to achieve the specific goals of the task. Use case diagrams are part of UML. Very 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 important. क्या है ये UML है? UML मतलब यूनिफाइड मॉडलिंग लैंग्वेज का पार्ट है, ठीक है, UML कह सकते हो इसको। And are commonly used in the requirement analysis and the software design. तो अगर आपसे कोई यूज, यूज केस डायग्राम पूछ रहा है तो ये थ्योरी आपको लिखनी पड़ेगी। इंपॉर्टेंट एंड ईजी थ्योरी है। अगर आप Scenario Based Modelling समझ गए तो भाई ये थ्योरी भी कोई बड़ी चीज़ लगेगी नहीं। Scenario Based Modelling पे ही पार्ट है यूज केस डायग्राम, तो उसी के ऊपर बिहाफ पे ही पूरा काम है। बट यहाँ पे जो यूजर्स हैं उसकी जगह पे क्या यूज़ किया जाता है, एक्टर्स। तो इसके जो मेन कंपोनेंट्स की अगर हम बात करें, थोड़ा सा जूम करते हैं, तो मेन कंपोनेंट्स में सबसे पहले क्या आता है, एक्टर आता है। अब एक्टर क्या होता है, इसको रेड मार्क कर लेते हैं। तो एक्टर क्या होता है, actor represent the different roles और entity that interact with the system. Actor मतलब यूज़र कह सकते हो जो कि सिस्टम के साथ क्या करेगा, इंटरेक्ट करेगा। क्लियर है? बहुत सिंपल वे में समझा रहा हूँ, बहुत सिंपल वे में। तो यूज़र इंटरेक्ट करता है सिस्टम से, वही है, तो यूज़र ही तो है एक्टर, ठीक है, कह सकते हो आप। They can be human user, बताया भी गया क्या क्या हो सकते हैं, ह्यूमन यूज़र हो सकते हैं, एक्सटर्नल सिस्टम हो सकते हैं, और any other entity that interact with the system. Actors are depicted as a stick figure और icon outside the system boundary. तो सिस्टम बाउंड्री के बाहर तरफ जो होगा इसका डायग्राम इस तरीके से होगा। फॉर एग्जांपल दिस, तो ये एक्टर है, ठीक है, एक्टर को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, समझ रहे हो। ये जो इंसान जैसा दिख रहा है इसे एक्टर कहेंगे। तो आउटसाइड द बाउंड्री है बिल्कुल। अब भैया बाउंड्री क्या होता है, हम फिर कैसे पहचानेंगे कि आउटसाइड द बाउंड्री है कि इनसाइड द बाउंड्री है। तो ये जो स्क्वायर में दिख रहा है ना, ये पूरा पार्ट स्क्वायर में, ये इसको कहते हैं बाउंड्री, ठीक है। बाउंड्री समझ गए, डायग्राम, ये यूज केस डायग्राम है, इसे क्या कहते हैं, बाउंड्री कहते हैं। और ये जो दिख रहा है इंसान जैसा ये चित्र, ये चित्र जो दिख रहा है, ये दोनों डायग्राम दिख रहे हैं टीचर और स्टूडेंट के, ये क्या क्या है, एक्टर है। क्लियर है। अब जो डेफिनेशन थी एक्टर क्या है, ऐसे यूजर्स या फिर एक्टर ऐसी चीज़ें जो डायरेक्टली सिस्टम से क्या कर रही हो, इंटरेक्ट कर रही हो। बिल्कुल भाई, सिस्टम से स्टूडेंट भी इंटरेक्ट कर रहा है यहाँ पे स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम से, जो चेक कर रहा है अटेंडेंस वगैरह वगैरह, इसको पूरा समझेंगे बाद में। बट डायग्राम कैसे बनाएंगे एक्टर का वो समझ गए। ऐसे ये भी एक एक्टर है। सिस्टम बाउंड्री किसे कहेंगे, सिस्टम बाउंड्री ये स्क्वायर वाले, ये रेक्टेंगल वाला जो पार्ट दिख रहा है इसे कहेंगे सिस्टम बाउंड्री। तो आउटसाइड द सिस्टम बाउंड्री यहाँ पे दिख गई कि आउटसाइड द सिस्टम बाउंड्री ही होगी, ठीक है, यहाँ पे लिखा भी गया था।
कि ये लिखा है आउटसाइड द सिस्टम बाउंड्री रहेगा एक्टर, क्लियर है। देन नेक्स्ट जो चीज़ है which is called use case. Use case क्या होता है? तो यूज़ केस यहाँ पे बताया गया है कि यूज़ केस जो है, जो आपका मेन फंक्शंस होंगे या फंक्शनलिटीज़ होंगे ना, उसको डिफाइन करेगा। तो ये जो लिखा है ना, फंक्शंस और फीचर ऑफ द सिस्टम, उसको बताएगा। Use case represent the specific functionality और the feature of the system from the perspective of the user. User के पर्सपेक्टिव या एक्टर के पर्सपेक्टिव जो जो उसके मेन फीचर्स हैं, जो जो मेन फंक्शंस हैं, उसको बताएगा, ठीक है। They describe the interaction between the actor and the system to achieve the specific goals और task. Very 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 important line, ठीक है, क्लियर हो गई बात। User use case can represented overall ellipse. तो यूज केस को कैसे बनाया जाता है? जस्ट लाइक ये सर्कल जैसा, ये एलिप्स जैसा यूज केस को इस तरीके से बनाया जाता है। मतलब ये यूज केस है, चेक अटेंडेंस एक यूज केस है, चेक टाइम टेबल एक यूज केस है, ये भी एक यूज केस है, ये भी एक यूज केस है। यूज केस की डेफिनेशन अगर मैं बताऊं तो ये एक तरीके का फीचर है। अगर मैं बात करूं स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम की, मैंने एक वेबसाइट बनाई जिसके अंदर पूरे स्टूडेंट से रिलेटेड सारे टास्क हैं, सारे फंक्शंस हैं। तो एक्टर क्या हुआ, स्टूडेंट हुआ और टीचर हो गया, ठीक है। ये सिस्टम की बाउंड्री हो गई। और ये यूज़ कैसे होगा कि स्टूडेंट चेक कर सकता है उसकी अटेंडेंस, स्टूडेंट चेक कर सकता है टाइम टेबल, स्टूडेंट चेक कर सकता है ग्रेड्स, ठीक है। अपडेट कौन कर सकता है, स्टूडेंट नहीं कर सकता तो टीचर अपडेट कर सकता है क्या, अटेंडेंस, टीचर अपडेट कर सकता है ग्रेड्स। तो एरो देखो, क्लियर है बात। तो यहाँ से ये समझ में आया कि ये एक्टर हो गए स्टूडेंट एंड टीचर। और जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ रही ये यूज़ केसेस हो गए। यूज़ केसेस जो है वो मेन फीचर्स हैं या मेन फंक्शन है किसी भी सिस्टम का, ठीक है। तो सिस्टम ये जो है वो क्या है, स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम है, तो इसके ऊपर क्वेश्चन है। इसी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम का यूज़ केस डायग्राम बनाओ, तो आप बना सकते हो। अभी और समझेंगे और क्या क्या चीज़ें हैं, बट उससे पहले हम एक एक करके ये सारे कॉन्सेप्ट्स या मेन कंपोनेंट्स देख रहे हैं यूएमएल डायग्राम के। तो यूज़ केस डायग्राम मेरे ख्याल से आप क्लियर है, ठीक है, सिंपल है, मज़ा आ रहा है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है विच इज़ कॉल्ड रिलेशनशिप। तो रिलेशनशिप किसके बीच में हो सकती है, एक्टर और यूज़ केस के बीच में रिलेशनशिप होगी। और इसको कैसे डिनोट करेंगे, इसको डिनोट करेंगे एरो से, ऐसे, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो स्टूडेंट इस एरो से क्या कर रहा है, ये यूज़ केस का यूज़ ले रहा है, ये फंक्शन का यूज़ ले रहा है। तो स्टूडेंट चेक कर सकता है अटेंडेंस। तो ये जो एरो दिख रहा है ना, ये वाला जो एरो दिख रहा है, दिस इज कॉल्ड रिलेशनशिप, ठीक है, रिलेशनशिप को बता रहा है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो relationship between the actor and the use case, very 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 important, are depicted using line और एरो, ठीक है, लाइन से डिनोट होता है और एरो से डिनोट होता है। ये generally there are two types of relationship, ठीक है, जनरली दो तरीके की रिलेशनशिप्स फॉलो होती हैं, एक होती है एसोसिएशन, दूसरी होती है जनरलाइजेशन। ये आप देखोगे तो हर जगह आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हो रहा है, ठीक है। और अगर आप डेफिनेशन देखोगे जनरलाइजेशन की और एसोसिएशन की तो समझ में आ जाएगी। देख लेते हैं एक बारी। एसोसिएशन क्या कर रहा है, कम्युनिकेशन और interaction between actor and use case, it is depicted by solid line, very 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 important. किससे डिनोट हो रहा है, सॉलिड लाइन से।
ठीक है, ओके। और अगर आप जनरलाइजेशन देखोगे तो वहाँ पे थोड़ा सा चेंज है। तो यहाँ पे जो डेफिनेशन पढ़ोगे, generalisation represent hierarchical relationship. Hierarchical मतलब, हायरार्किकल मतलब जहाँ पे एक पेरेंट होगा, उसके चाइल्ड्स होंगे, हायरार्किकल रिलेशनशिप उसे कहते हैं, ठीक है। अभी और समझेंगे जनरलाइजेशन, स्पेशलाइजेशन के ऊपर, एसोसिएशन के ऊपर। तो देखो जनरलाइजेशन लाइक फॉर एग्जांपल आपको जैसे इनहेरिटेंस आपने पढ़ा होगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के अंदर, वैसे ही आप समझ सकते हो, ठीक है। बिटवीन एक्टर और use cases where one entity is a specialised version of the another entity. Very important part, जो भी एक मेन एंटिटी होगी या फिर इनहेरिटेंस के अंदर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या था, पेरेंट चाइल्ड वाला। तो पेरेंट वाला जो होगा स्पेशलाइज्ड होगा और बाकी उसके क्या होंगे, चाइल्ड्स होंगे। It is depicted by the line with an open arrow. Important बात क्या है, लाइन विद ओपन एरो, ठीक है। ये सॉलिड लाइन एसोसिएशन से आप सॉलिड लाइन को डिनोट करोगे, open arrow pointing from the specialised entity sub classes to the generalise entity which is called super class, ठीक है। क्लियर है बात? तो सुपर क्लास सब क्लास समझ गया, ये चीज़ है उसके अंदर। जस्ट लाइक इनहेरिटेंस वाला कॉन्सेप्ट है जनरलाइजेशन के अंदर, और कुछ नहीं, ठीक है। जब डायग्राम समझोगे बनाओगे तो ऑलरेडी समझ में आ जाएगा। देन सिस्टम बाउंड्री किसे कहते हैं, जो मैंने आपको बताया, जो रेक्टेंगल से डिनोट कर रहे हैं उसी को सिस्टम बाउंड्री कहते हैं। ये जो चीज़ है, ये जो कंप्लीट है ना, यहाँ पे जो मैंने बताया था, ये पूरा पार्ट सिस्टम बाउंड्री है, ठीक है। तो सिस्टम बाउंड्री की डेफिनेशन पढ़ो तो system boundary represent the scope of the system under consideration, it includes all the use cases. तो यूज़ केसेस जो होंगे सारे अंदर होंगे एंड एक्टर जो होंगे वो भी होंगे, बट एक्टर्स क्या होंगे, बाहर साइड होंगे। देखो यूज़ केसेस सब अंदर साइड है और एक्टर क्या है, बाहर साइड है। तो दोनों के बीच का जो पार्ट है या फिर दोनों को क्या कर रहा है, एक बाउंड्री प्रोवाइड कर रहा है, इसी को कहेंगे system boundary. The use cases and the actor are placed inside the system boundary कह सकते हो, while the external entities are placed outside. तो कुछ एक्सटर्नल एंटिटीज़ जैसे कुछ एक्टर्स जो हैं वो बाहर साइड है, ठीक है। तो ये इसके अंदर आप बता सकते हो सिस्टम बाउंड्री के अंदर। नेक्स्ट जो चीज़ है वो है भैया इंक्लूड एंड एक्सक्लूड रिलेशनशिप, ठीक है। रिलेशनशिप तो हमने समझी थी, अब ये दूसरी टाइप की रिलेशनशिप, यहाँ पे रिलेशनशिप समझी थी जो एक्टर और यूज़ केसेस के बीच में जो एरो डिनोट कर रहा है, दिस इज योर रिलेशनशिप। अब आप अगर इस वाले डायग्राम में ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे रिलेशनशिप के भी टाइप दिखेंगे। ये तो हम समझ गए रिलेशनशिप तो दिखा रहा है, एक इंक्लूड दिखा रहा है, दूसरा क्या दिखा रहा है, एक्सक्लूड रिलेशनशिप दिखा रहा है, ठीक है। तो इंक्लूड एक्सक्लूड रिलेशनशिप क्या बताता है वो समझते हैं। तो ऐसी बात है यार, रिलेशनशिप आप समझ गए, ठीक है। अब एक है एक्सक्लूड या एक्सटेंड कहते हैं इसको, ठीक है, एक्सक्लूड नहीं कहते, एक्सटेंड कहते हैं, ठीक है। एक्सटेंड क्या बताता है, ऑप्शनल बिहेवियर बताता है, ऐसी चीज़ जो कि ज़रूरी नहीं है, ऑप्शनल हो, ठीक है। ऑप्शनल मतलब क्या, फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग वेबसाइट यूज़ करते हो, फॉर एग्जाम्पल मैंने ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग की वेबसाइट देखी, ठीक है। अगर मैं देखूँ फूड ऑर्डरिंग की, ठीक है, मैंने फूड ऑर्डर किया, बिल्कुल मेरे घर आ गया, बिल्कुल टाइम पे आ गया, बिल्कुल सही बात है। बट ऐसा होता है कि अब वहाँ पे एक ऑप्शन है फीडबैक देने का, ठीक है। तो फीडबैक मैं दूँ कि नहीं दूँ तो ये मेरे ऊपर है, ठीक है। तो अगर मैं यहीं कहीं बना दूँ फीडबैक का ऑप्शन, तो फीडबैक उसमें मैं दूँ या ना दूँ ये मेरे ऊपर है, क्लियर है। तो ये क्या हो गई, एक एक्सटर्नल रिलेशन एक्सटेंड रिलेशनशिप हो गई। बार बार एक्सटर्नल बोल रहा हूँ मैं, बट वो है क्या चीज़, एक्सटेंड रिलेशनशिप, ठीक है, क्लियर हुई बात। तो एक्सटेंड रिलेशनशिप क्या कहलाती है, ऐसी रिलेशनशिप जो कि आप दे सकते हो तो भी ठीक है, मतलब मैंडेटरी पार्ट नहीं है, ठीक है। और इंक्लूड मैंडेटरी पार्ट है बिल्कुल। जैसे आपको मान लो फॉर एग्जांपल फूड ऑर्डर कर रहे हो एंड वो हमेशा क्या यूज़ कर रहा है, वो यूज़ कर रहा है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ही यूज़ कर रहा है, तो आपको मैंडेटरी पार्ट क्या है कि आपको ट्रांजैक्शन वहाँ पे कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ऑफलाइन या फूड फूड जो ऑर्डर हो रहा है वो कैश ऑन डिलीवरी पे नहीं हो रहा है, सिर्फ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे हो रहा है, तो आपको वहाँ पे ट्रांजैक्शंस के बारे में पूरी डिटेल देनी पड़ेगी। सो ये हो गया इंक्लूड वाला पार्ट, ठीक है, ये हो गया इंक्लूड वाला पार्ट और ये हो गया एक्सक्लूड वाला पार्ट या एक्सटेंड वाला पार्ट। बार बार एक्सक्लूड मुँह से आ रहा है बट एक्सटेंड वाला रिलेशनशिप है, ठीक है। इनके बारे में पढ़ो तो समझ में आ जाएगा। यूज केस डायग्राम में also include and include and extend relationship to represent common behaviour shared among the multiple use cases. Very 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 important चीज़ है, जब एक से ज़्यादा यूज़ केसेस आ जाए तब आएगा ये चीज़, ठीक है, इंक्लूड और एक्सटेंड वाला। देखो यहाँ पे एक यूज़ केस ये रहा, एक यूज़ केस ये रहा, मल्टीपल यूज़ केसेस हो गए, तभी अपन इंक्लूड या फिर एक्सटेंड वाला काम करेंगे। यहाँ पे भी देखो एक से ज़्यादा यूज़ केसेस हो गए तभी हम इंक्लूड या एक्सटेंड वाला काम करेंगे। बट यहाँ पे लॉगिन में, व्यू इवेंट्स में यहाँ पे इंक्लूड और एक्सटेंड वाला काम ही नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे जो यूज़ केसेस है वो सिंगल है, ठीक है। यूज़ केसेस को किससे डिनोट करते हैं, ओवल से डिनोट करते हैं। यहाँ पे बताया गया था यूज़ केस के डायग्राम के अंदर, मतलब क्लियर है बात। तो ये चीज़ हो गई, ठीक, समझ गए। अब तो यूज़ केस बनाना सीख गए भैया। अब हमने बेसिक सारे कंपोनेंट समझ गए, अब डायग्राम से समझते हैं यूज़ केसेस क्या है। सबसे पहली चीज़ स्टूडेंट मैनेजमेंट को हम सीखते हैं, ठीक है, सारा पार्ट डिलीट करते हैं। हम ये देख रहे हैं स्टूडेंट मैनेजमेंट को हम किस तरीके से बनाएंगे with the help of use case diagram. Question में आएगा कि डिफाइन या फिर ड्रॉ करो, यूज़ केस डायग्राम ड्रॉ करो स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम का या लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम का। थोड़ा जूम करते हैं जिससे कि ईजिली यहाँ पे फोकस रहेगा। अब सबसे पहले हमें बनाना पड़ेगा एक्टर। एक्टर वो चीज़ होती है जो डायरेक्टली क्या कर रही हो, इंटरेक्ट कर रही हो सिस्टम के साथ, ठीक है। तो स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम में सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट एक्टर कौन होगा, स्टूडेंट ही होगा, क्योंकि उसका कुछ ना कुछ फंक्शंस, उसके कुछ ना कुछ फीचर्स ही होंगे जिसको हम यूज़ केस से रिप्रेजेंट करेंगे। तो स्टूडेंट के जो मेन मेन फीचर्स या मेन मेन फंक्शन हो सकते हैं उस वेबसाइट के अंदर या स्टूडेंट मैनेजमेंट वेबसाइट के अंदर या स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर क्या क्या हो सकते हैं। स्टूडेंट अपनी अटेंडेंस देख सकता है, तो इसको ओवल से बना दिया, ठीक है, तो मतलब ये क्या हो गया, यूज़ केस हो गया। ऐसी यूज़ केस हो गया, स्टूडेंट अपना टाइम टेबल चेक कर सकता है, ठीक है, स्टूडेंट अपनी फ़ीस भी भर सकता है, बिल्कुल फ़ीस वाला पार्ट भी हो सकता है, आप चाहो तो एक्स्ट्रा बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्टूडेंट अपने ग्रेड देख सकता है, स्टूडेंट अपने मिड सेम के मार्क्स देख सकता है, है ना। स्टूडेंट अपनी अटेंडेंस देख सकता है बट अपडेट नहीं कर सकता। अपडेट कौन करेगा, टीचर करेगा, और ग्रेड्स को अपडेट कौन करेगा, टीचर करेगा। तो अब इन दोनों में रिलेशनशिप जो है वो टीचर के पॉइंट तरफ है, ठीक है। तो रिलेशनशिप जो है वो टीचर तरफ है क्लियर बात? और ये स्टूडेंट आपस में कर ही सकते हैं। साथ ही साथ टीचर जो है भी एक और एक्टर है, टीचर एक और एक्टर है जो क्या काम करेगा, वो काम ये करेगा कि अटेंडेंस को भी चेक कर सकता है, ठीक है। तो साथ ही साथ अटेंडेंस चेक कर सकता है और टाइम टेबल को भी चेक कर सकता है। तो टीचर के पास सारे एक्सेस हैं, टाइम टेबल, अटेंडेंस, ग्रेड्स को चेक भी करेगा, अपडेट भी कर सकता है और अपडेट अटेंडेंस भी कर सकता है। मतलब एट the end teacher के पास सारे एक्सेस हैं एंड स्टूडेंट के पास सिर्फ देखने के एक्सेस हैं, स्टूडेंट उसमें कोई भी अपडेट नहीं कर सकता। क्लियर हुई बात? तो ये हुआ सिंपल सा एक यूज़ केस डायग्राम, सिंपल एक यूज़ केस डायग्राम जिसके अंदर हमने बात करी स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम की। क्या हो गया है? यूज़ केस डायग्राम, ठीक है। अब आपसे स्टूडेंट मैनेजमेंट की जगह लाइब्रेरी मैनेजमेंट पूछ सकता है, तो आप क्या बताओगे? स्टूडेंट होगा, एक लाइब्रेरियन होगा, ठीक है। उनके बीच में चीज़ें क्या क्या हो सकती हैं, तो यूज़ केसेस के अंदर आप बता सकते हो कि भाई एक लाइब्रेरियन हो रहा तो उसके पास क्या क्या चीज़ें हो सकती है कि स्टूडेंट का एक तो लाइब्रेरी का कार्ड होगा, कितने टाइम पे वो कितनी बुक इशू करा सकता, तो ये सारी चीज़ें आप उसके यूज़ केस के अंदर बता सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट बात है कि सिस्टम बाउंड्री के अंदर सारे यूज़ केसेस होने चाहिए, तो ये जो रेक्टेंगल के अंदर ये पूरी चीज़ दिख रही है स्क्वायर रेक्टेंगल पार्ट के अंदर, वो भैया सिस्टम बाउंड्री। दूसरा एक और हम वेबसाइट देखेंगे जिसकी हेल्प से हम यूज़ केस डायग्राम को देखेंगे, ठीक है। तो वेबसाइट यूज़ केस डायग्राम समझ रहे हैं, तो जो भी वेबसाइट को यूज़ कर रहा है एज अ यूज़र उसको हम डिनोट करेंगे एज अ एक्टर के फॉर्म में, क्योंकि यूज़ केस डायग्राम में हम उसे एक्टर बोलेंगे, और वेब मास्टर भी एक एक्टर ही कहलाएगा, ठीक है, क्लियर है। और ये तो हम समझ गए कि बाउंड्री है, तो ये तो सिंपल बाउंड्री हो गई। अब एक्टर साइट यूज़र मतलब आप लोग वेबसाइट को क्या चेक करोगे, कुछ भी चीज़ मान लो गूगल आपने ओपन किया तो आप सबसे पहले सर्च करोगे, तो आपने क्या किया, सर्च किया, ठीक है, तो जो भी चीज़ हुई आपने सर्च कर लिया, क्लियर। अब सर्च किया, बिल्कुल बात है, समझ गए हम, सर्च किया हमने, तो यूज़र सर्च कर रहा है और ये क्या हो गया, यूज़ केस हो गया सर्च करना। अब या तो जब वो सर्च कर रहा है, या तो उसके पास ऑप्शन है देखने का, मान लो उसने कोई भी वेबसाइट पीडीएफ डाउनलोड करी है ना, पीडीएफ देख रहा है फॉर एग्जांपल, टेक्स्ट वगैरह पीडीएफ देख रहा है, मान लो True Engineer की वेबसाइट है ये, तो हमारे पास क्या होती है, पीडीएफ्स होती हैं, ठीक है। तो या तो एक ऑप्शन है पीडीएफ्स को प्रीव्यू कर लेगा, या तो दूसरा ऑप्शन है उसके पास पीडीएफ को उसने देख तो लिया, साथ में पीडीएफ को डाउनलोड भी करना चाहता है, ठीक है। अब ये दोनों जो हैं वो इंक्लूड रिलेशनशिप को बता रहे हैं, जो अपन ने अभी देखा था इंक्लूड और एक्सटेंड वाला रिलेशनशिप। इंक्लूड क्या होता है, एक ऐसा रिलेशनशिप जो कि ऑप्शनल नहीं है, एक्सटेंड होता है ऑप्शनल, ठीक है। तो अब सर्च किया उसने तो देखेगा तो एटलीस्ट वो सही, ठीक है, तो प्रीव्यू तो करेगा ही करेगा, तो ये तो इंक्लूड वाला पार्ट कहलाएगा ही कहलाएगा। साथ में ये जो पार्ट है डाउनलोड भी वो करेगा, ठीक है, तो जब भी तो अपने सिस्टम में स्टोर करके रखता है, तो ये भी इंक्लूड वाला ही पार्ट है।
क्लियर हुई बात? तो इंक्लूड किस तरीके से डिनोट करोगे ये समझ गया। दूसरा है कि डॉक्यूमेंट को गूगल में देखेगा देखेगा तो कहाँ करेगा, प्रीव्यू करेगा, ऑब्वियसली बात है, डाउनलोड नहीं करना, सिर्फ उसको देखना है, ठीक है। तीसरी जो यूज़ केस बन सकता है कि इवेंट्स को देख रहा है। इवेंट्स मतलब नॉर्मली सारे इवेंट्स होते हैं, आप लोगों ने सुने होंगे इवेंट्स वगैरह, ठीक है, जावास्क्रिप्ट के अंदर भी इवेंट्स होते हैं। तो सिंपल क्लिक करने पे क्या हो रहा है, ये सब चीज़ें इवेंट्स हैं, ठीक है। Then next जो भी यूज़र्स है वो क्या करेगा, लॉगिन कर सकता है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे आप डबल रिलेशन या डबल क्या बोल सकते हैं इसको, यूज़ केस क्यों नहीं बना रहे? डबल यूज़ केस उसी सिनेरियो में बनेगा, इंक्लूड और एक्सटेंड वहीं पे बनाएगा जहाँ पे मल्टीपल्स यूज़ केसेस पॉसिबल हो। अगर आप लोग डेफिनेशन देखोगे ना इंक्लूड और एक्सटेंड की, यहाँ पे लिखा है मल्टीपल यूज़ केसेस होना ज़रूरी है, वहीं पे आप क्या करोगे, इन चीज़ों को बताओगे इंक्लूड है कि एक्सटेंड रिलेशनशिप को फॉलो करा है। इंक्लूड रिलेशनशिप या इंक्लूड रिलेशन है या एक्सटेंड रिलेशन है, तभी बता पाओगे जब मल्टीपल्स क्या हो, यूज़ केसेस हो। क्लियर हुई बात? ऐसे ही यूज़र जो है इमेज अपलोड कर सकता है फॉर एग्जांपल। अब इमेज उसने अपलोड कर दी, ठीक है, अपलोड कर दी, तो वो ये मैंडेटरी पार्ट नहीं है, ठीक है, तो इसको क्या कर दिया, एक्सटेंड रिलेशन बता दिया। एक्सटेंड रिलेशन मतलब कि इमेज नहीं भी अपलोड करेगा तो भी चलेगा, बाय डिफ़ॉल्ट जो भी इमेज होगी लोगो वाली वो दिखने लगेगी, बट उसने करना है तो कर दे भाई, तेरे ऊपर है। तो एक्सटेंड का मतलब समझ गया, ऐसी रिलेशनशिप, ऐसा बिहेवियर जो कि ज़रूरी नहीं है। क्लियर है? Then जो वेब मास्टर है वो क्या दिन मतलब देखेगा, जो भी नए इवेंट्स हैं पेज के अंदर वो सब, और दूसरा जितने भी उसको यूज़र्स को ऐड करना है। अब ऐड यूज़र्स नॉर्मली क्या हो सकते हैं, एक्सटेंड रिलेशन के अंदर आ सकते हैं, because add users खुद ब खुद भी आ सकते हैं, ठीक है, ऐसा ज़रूरी थोड़ी ना है। क्लियर हुई बात? तो ये आप इस तरीके से अब मेरे ख्याल से यूज़ केस डायग्राम बनाना सीख चुके हो। एंड ये एक डिटेल वीडियो है यूज़ केस डायग्राम के ऊपर, एंड मैंने बहुत ही बेसिक तरीके से दो यूज़ केसेस आपको समझा दिए हैं विद कंप्लीट इसके कंपोनेंट्स। क्लियर हुई बात? एंड मैं होप कर रहा हूँ कि यूज़ केस डायग्राम सभी को समझ में आ गया है, और जो Scenario Based Modelling है वो पहले वाली मॉडलिंग के अंदर जो पहला डायग्राम है यूज़ केस वाला वो कवर हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन एक्टिविटी डायग्राम के बारे में समझेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ यार, बाय।